Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
जय हिंद दोस्तों, आज का हमारा लेक्चर है CBC Test या सीबीसी एग्जामिनेशन। सीबीसी का फुल फॉर्म होता है Complete Blood Count. CBC Test क्या है, सीबीसी के अंतर्गत कौन-कौन से पैरामीटर्स होते हैं, CBC Test की क्या उपयोगिता है और CBc Test कैसे perfom krte हैं, आज हम इस वीडियो में ये सब जानेंगे। CBc Test वैसे हमारे स्वास्थ्य का मूल्य-, मूल्यांकन करता है। CBc Test से हमें अनीमिया, ल्यूकेमिया, ब्लीडिंग डिसऑर्डर जैसी बीमारियों के बारे में पता चलता है। आजकल स्वास्थ्य के लिए CBc Test एक बेसिक स्क्रीनिंग प्राइमरी टेस्ट हो गया है, क्योंकि सीबीसी के अंतर्गत जो पैरामीटर्स रहते हैं वो ब्लड के पैरामीटर्स के काउंटिंग करते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं Complete Blood Count. थोड़ी सी डेफिनेशन है, जानते हैं। The investigations included under the title Complete Blood Count, यानी कि जो इन्वेस्टिगेशन इंक्लूड रहते हैं किसके रूप में, टाइटल के रूप में, किसके लिए, द Complete Blood Count, यानी कि सीबीसी के अंतर्गत जो इन्वेस्टिगेशन इंक्लूड रहते हैं उसको बोलते हैं CBc Test। May vary in different laboratory setups, हालांकि अलग-अलग लेबोरेटरी में इसके परफॉर्म करने के अलग-अलग तरीके हो सकते हैं। जैसे कि कहीं-कहीं पहले मैनुअल टेस्ट लगते थे, आजकल कहीं 3 पार्ट मशीन्स हैं, 5 पार्ट मशीन्स भी आ रही हैं। But generally include the following, हालांकि इन सीबीसी के अंतर्गत सभी जगह सभी लेबोरेटरियों में पैरामीटर्स एक जैसे होते हैं, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है। जैसे कि 3 पार्ट मशीन में 19 पैरामीटर्स होते हैं और 5 पार्ट मशीन में 26 पैरामीटर्स होते हैं। CBc Test सभी डॉक्टर्स बेसिक प्राइमरी हेल्थ के रूप में लिखते हैं। CBc Test के अंतर्गत कौन-कौन से टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं, सीबीसी के अंदर देखते हैं सबसे पहले haemoglobin, second RBC, third WBC count. WBC count में दो प्रकार की काउंटिंग होती है, एक होती है टीएलसी टोटल ल्यूकोसाइट काउंट, दूसरी होती है डीएलसी डिफरेंशियल ल्यूकोसाइट काउंट। चौथा प्लेटलेट काउंट, पांचवा है पैक्ड सेल वॉल्यूम पीसीवी, इसको एससीटी या हीमेटोक्रिट भी बोलते हैं। छठवां red cell indices. Red cell indices में तीन चीज़ें होती हैं, फर्स्ट एमसीएच, एमसीवी और एमसीएचसी। ये तीनों अनीमिया टाइपिंग में हेल्प करती हैं। ये छः मुख्य रूप से CBc Test में अहम रोल निभाते हैं। उसके बाद ये सातवां होता है एमपीडब्ल्यू, आठवां आरडीडब्ल्यू, नाइन्थ पीडीडब्ल्यू, टेंथ पीसीटी। इसके अलावा भी एक दो और पैरामीटर्स होते हैं।
सबसे मुख्य जो पैरामीटर्स है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन का नॉर्मल रेंज मेल में 13 से 18 ग्राम पर डेसीलीटर, फीमेल में 13 से 16 ग्राम पर डेसीलीटर होता है। इसका मुख्य फंक्शन होता है ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन करना, ऑक्सीजन का लंग्स से टिश्यू तक या ऑर्गन तक ट्रांसपोर्टेशन या कैरी करने का काम होता है। सेकंड आरबीसी काउंट, इसके डिक्रीज और इंक्रीज होने में हमें कई सारी बीमारियों का या इंडिकेट, इंडिकेशन होता है कि कौन सी बीमारी है, क्या डिसीज है, इससे बहुत हेल्प होती है। तीसरा डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी हमारे शरीर को रक्षा प्रदान रक्षा करती है किससे, फॉरेन पार्टिकल या फॉरेन एंटीबॉडी से। जैसे एक प्रकार से डब्ल्यूबीसी हमारे शरीर के लिए सैनिक के रूप में कार्य करते हैं। जैसे कि कोई फॉरेन पार्टिकल है ना, या फिर कोई बाहरी एंटीबायोटिक एंड बैक्टीरिया वायरस हमारे बॉडी में प्रेजेंट कर जाते हैं तो उनसे लड़कर हमारे शरीर को प्रोटेक्ट करती है। चौथा है प्लेटलेट काउंट। प्लेटलेट काउंट एक प्रकार से क्लॉटिंग फैक्टर है। पांचवा पीसीबी मतलब एससीटी हीमेटोक्रिट। पीसीबी मतलब पैक्ड सेल वॉल्यूम, जो टोटल होल ब्लड का कितना वॉल्यूम है, सेल्स कितना है, इसका एक डायमीटर होता है, एक टेस्ट होता है, पीसीबी टेस्ट बोलते हैं। छठवां red cell indices, MCH, MCV, MCHC, mean corpuscular haemoglobin, mean corpuscular volume, MC mean corpuscular haemoglobin concentration. ये मुख्यतः एनीमिया टाइपिंग के बारे में बताते हैं कि कौन से प्रकार का एनीमिया है। सातवां एमपीडब्ल्यू मतलब मीन प्लेटलेट, मीन प्लेटलेट वॉल्यूम। आठवां RDW red cell distribution width, ninth platelet distribution width और टेंथ पीसीटी प्लेटलेट क्रेट। सबसे ज़्यादा मुख्य जो टेस्ट देखते हैं, पैरामीटर्स देखते हैं cbc Test के अंदर, ये होते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक। जो छठवें जो छः छः पैरामीटर्स हैं ये मुख्य अहम रोल निभाते हैं। अब हम पढ़ते हैं क्लिनिकल सिग्निफिकेंस, यानी कि जो cbc Test में जो पैरामीटर परफॉर्म किए जाते हैं, हीमोग्लोबिन, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट, उनका नॉर्मल रेंज क्या है और उनका महत्व क्या है cbc Test में। सबसे पहले पढ़ते हैं हीमोग्लोबिन। इसकी नॉर्मल रेंज है मेल में 13 से 18 ग्राम पर डेसीलीटर। 13 से 18, किसी किसी में 13 से 17 है, तो बुक के हिसाब से 1 ग्राम ऊपर नीचे हो सकता है। और फीमेल में 12 से 16 ग्राम पर डेसीलीटर।
चिल्ड्रन में अप टू वन ईयर, मतलब न्यू बॉर्न बेबी से एक साल तक के बच्चों में 11 से 13 ग्राम पर डेसीलीटर पाया जाता है और 10 से लेके 12 साल तक के बच्चों में साढ़े ग्यारह, साढ़े ग्यारह ग्राम से चौदह पॉइंट फाइव ग्राम पर डेसीलीटर पाया जाता है। अब देखते हैं इंक्रीज ऑफ हीमोग्लोबिन, यानी कि अगर ब्लड में हीमोग्लोबिन की मात्रा ज़्यादा है, इंक्रीज है, बढ़ के आ रहा है, तो उसके ये कारण हो सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट कारण है लॉस ऑफ बॉडी फ्लूइड, है ना, इसके ब्लड में बॉडी फ्लूइड्स की मात्रा कम हो रही है, सीवर डायरिया, वॉमिटिंग। अगर डिक्रीज ऑफ हीमोग्लोबिन, अगर हीमोग्लोबिन की कमी है तो एनीमिया हो सकता है। नेक्स्ट है total RBC count. Total RBC count की नॉर्मल वैल्यू होती है मेल में और फीमेल में अलग-अलग है। मेल में होती है 4.5 से 5.5 into ten into six cells पर क्यूबिक एम एम, और फीमेल में है 4.0 से 5.0 ten into six cells पर क्यूबिक एम एम, यानी कि साढ़े चार से साढ़े पाँच मिलियन पर क्यूबिक एम एम इसकी होती है और फीमेल में 4 से 5 मिलियन पर क्यूबिक एम एम होती है। ब्लड में आरबीसी काउंट का कम होना या ज़्यादा होना दोनों ही इंडिकेट करती है। अगर कम होता है तो पता चलता है, हो सकता है कौन सी डिसीज हुई हो, कौन सी बीमारी हो सकता है, ये सब जानक-, ये सब जानकारी मिलती है। जैसे कि increase of RBC, first condition haemoconcentration. Haemoconcentration में आरबीसी काउंट बढ़ जाता है। बर्न, जलने की स्थिति में आरबीसी काउंट बढ़ा हुआ आता है। डिहाइड्रेशन में आरबीसी काउंट बढ़ जाता है। अगर कोई क्रॉनिक हार्ट डिसीज हुई हो, पुराने समय से कोई हार्ट की बीमारी है, तो इन सब में आरबीसी काउंट बढ़ के आता है। और पॉलीसाइथेमिया में आरबीसी काउंट बढ़ के ही आता है। और आरबीसी काउंट कम कब आता है? Decrease of total RBC count. First condition होती है ओल्ड एज। अगर ओल्ड एज है, 60 प्लस है, उस कंडीशन में आरबीसी काउंट लो आता है। प्रेगनेंसी, प्रेग्नेंट लेडी, गर्भवती महिलाएं हैं, उनका हीमोग्लोबिन और आरबीसी काउंट दोनों ही लो आता है। थर्ड है एनीमिया। एनीमिया में हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन लो हो जाता है लॉस ऑफ ब्लड के कारण, है ना, तो इसमें भी आरबीसी काउंट लो होता है। सीबीसी रिपोर्ट का नेक्स्ट पैरामीटर होता है डब्ल्यूबीसी काउंट। डब्ल्यूबीसी में दो प्रकार के काउंटिंग होती है। फर्स्ट होता है टीएलसी काउंट और सेकंड होता है डीएलसी काउंट। अभी हम देख रहे हैं टीएलसी काउंट। इसका full form total leucocyte count. इसकी नॉर्मल रेंज होती है एडल्ट में 4000 से 11000 पर क्यूबिक एमएम। एट बर्थ मतलब जन्म के समय 10000 से 25000 पर क्यूबिक एमएम होती है। मतलब जन्म के समय बच्चों में ये डब्ल्यूबीसी बढ़ी हुई आती है।
बट और चिल्ड्रन में एक से तीन साल तक छः हज़ार से अठारह हज़ार पर क्यूबिक एम एम होती है और फोर से सेवन ईयर्स तक छः हज़ार से लेके पंद्रह हज़ार पर क्यूबिक एम एम होती है। नेक्स्ट आठ, आठ से लेके बारह साल तक के बच्चों में चार हज़ार पाँच सौ से तेरह हज़ार पाँच सौ पर क्यूबिक एम एम होती है। यानी कि ये एक एज के अकॉर्डिंग इसका W B C count, T L C count कम या बढ़ता जाता है। अब देखते हैं सीबीसी रिपोर्ट में टीएलसी काउंट किन किन कंडीशन में बढ़ा हुआ दिखाई देता है या बढ़ के आता है। टीएलसी काउंट दो कंडीशन होती हैं यहाँ पे इंक्रीज ऑफ डब्ल्यूबीसी या टीएलसी की। फर्स्ट होती है पैथोलॉजिकल कंडीशन। पैथोलॉजिकल कंडीशन में फर्स्ट है मान लो पीरियड ऑफ इन्फेक्शन, उसको कोई इन्फेक्शन के दौरान डब्ल्यूबीसी काउंट किया गया है तो डब्ल्यूबीसी बढ़ के आएगा। जैसे कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है उसको, किसी प्रकार का वायरल इन्फेक्शन हो सकता है, प्रोटोजोअल इन्फेक्शन हो सकता है, और मलेरिया हो सकता है, पैरासिटिक इन्फेक्शन हो सकता है, या ल्यूकेमिया। ल्यूकेमिया एक कंडीशन है, जैसे टीएलसी या डब्ल्यूबीसी है ना बढ़ने के वो ल्यूकेमिया, ल्यूकेमिया से बोलते हैं ब्लड कैंसर है ना। अगर टीएलसी काउंट कम होता है उसको बोलते हैं ल्यूकोपीनिया, ठीक है, ये ब्लड कैंसर। और दूसरी कंडीशन है फिजियोलॉजिकल कंडीशन। फिजियोलॉजिकल कंडीशन जैसे कि एज, एज के समय में ही मतलब यंग एज है तो कम ज़्यादा हो सकती है, जैसे कि एट बर्थ, बर्थ के समय अठारह हज़ार है, बढ़ गई ना। प्रेगनेंसी में डब्ल्यूबीसी काउंट बढ़ा हुआ आ जाता है, हाई टेम्परेचर है, सीवियर पेन है, मस्कुलर एक्सरसाइज कर रहा है, जिम में जा रहे हैं, तो उस दौरान फिजियोलॉजिकल कंडीशन के दौरान टीएलसी काउंट बढ़ा हुआ दिखाई देता है। अभी हमने देखा था कि किन किन कंडीशन में डब्ल्यूबीसी यानी टीएलसी काउंट बढ़ा हुआ दिखाई देता है। अब देखते हैं कि किन कंडीशन में हमें टीएलसी काउंट लो दिखाई देता है या कम होता है। फर्स्ट है टाइफाइड। टाइफाइड हो गया है तो उस कंडीशन में टीएलसी काउंट लो आएगा। ट्यूबरक्लोसिस, टीबी की बीमारी है उसको, हेपेटाइटिस है, इन्फ्लुएंजा हुआ है, मलेरिया हुआ है ना, इन कंडीशन में टीएलसी काउंट लो आता है। एप्लास्टिक एनीमिया, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया और एक है आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया। इन ये तीन एनीमिया हैं, इनकी कंडीशन में टीएलसी काउंट लो आता है। First aplastic, second megaloblastic, third iron deficiency anaemia. अब देखते हैं डब्ल्यूबीसी के अंदर सेकेंड सेल्स होती है डीएलसी काउंट। डीएलसी काउंट यानी कि डिफरेंशियल ल्यूकोसाइट काउंट, ये दो प्रकार के होते हैं डीएलसी में। एक होता है ग्रैनुलोसाइट, सेकंड होता है अग्रैनुलोसाइट। ग्रैनुलोसाइट में तीन प्रकार की सेल्स पाई जाती हैं, फर्स्ट है न्यूट्रोफिल, इसकी नॉर्मल रेंज होती है चालीस से पचहत्तर परसेंट। सेकेंड है स्नोफिल, इसकी नॉर्मल रेंज है एक से चार परसेंट और बेसोफिल जीरो से वन परसेंट। अब आते हैं अग्रेनुलोसाइट पे। अग्रेनुलोसाइट में दो प्रकार की सेल्स होती हैं, लिम्फोसाइट एंड मोनोसाइट। इसकी लिम्फोसाइट जो होता है वो होता है बीस से पैंतालीस परसेंटेज और मोनोसाइट होता है दो से आठ परसेंट। सबसे ज़्यादा होता है न्यूट्रोफिल, उसके बाद होता है लिम्फोसाइट, उसके बाद मोनोसाइट, उसके बाद स्नोफिल, उसके बाद होता है बेसोफिल। डीएलसी काउंट में देखते हैं न्यूट्रोफिल, स्नोफिल, ये दोनों किन कंडीशन में बढ़ जाते हैं या कम हो जाते हैं। न्यूट्रोफिल पायोजेनिक बैक्टीरियल इन्फेक्शन की कंडीशन में बढ़ा हुआ आता है, इनकी इस कंडीशन में बैक्टीरियल इन्फेक्शन में बढ़े हुए आते हैं। टाइफाइड हुआ हो, इन्फ्लुएंजा हो, एनीमिया हो, इन इन कंडीशन में न्यूट्रोफिल्स की संख्या कम होती है। इन कंडीशन में डिक्रीज ऑफ न्यूट्रोफिल्स। सेकेंड है स्नोफिल, ये किन कंडीशन में बढ़े हुए दिखाई देते हैं, जैसे कि एलर्जी है अथवा अस्थमा है, इन कंडीशन में ये बढ़े हुए आते हैं। पैरासिटिक इन्फेक्शन हुआ है, कोई क्रॉनिक इन्फ्लेमेटरी डिसीज है या फिर हाइपर सेंसिटिविटी है, इन कंडीशन में स्नोफिल काउंट बढ़े हुए आते हैं। अब देखते हैं डीएलसी काउंट के ग्रेनुलोसाइट में basophil. Basophil chronic myeloid leukaemia में बढ़े हुए आते हैं। क्रॉनिक माइलॉइड ल्यूकेमिया है यानी कि उसको पुराना ब्लड कैंसर है। Blood cancer leukaemia four type होते हैं, वो हम बाद में पढ़ेंगे। ये माइलॉइड ल्यूकेमिया है, इस कंडीशन में बेसोफिल की, की संख्या बढ़े हुए आते हैं, परसेंटेज इसकी बढ़ी हुई होती है। अब देखते हैं अग्रेनुलोसाइट में फर्स्ट लिम्फोसाइट देखेंगे, सेकंड मोनोसाइट। लिम्फोसाइट कब कब बढ़े हुए दिखते हैं या फिर किन कंडीशन में रिपोर्ट में या सीबीसी में बढ़े हुए दिखाई देते हैं। चिल्ड्रन सर्टेन इन्फेक्शन, यानी कि कोई इन्फेक्शन हुआ हो, सर्टेन इन्फेक्शन हुआ हो, मम्स जैसे कि मम्स है, कफ है, मीजल्स, इन्फ्लुएंजा, सिफिलिस डिसीज हुई हो, ट्यूबरकुलोसिस हो, है ना, इन कंडीशन में लिम्फोसाइट्स बढ़े हुए दिखते हैं। लिम्फोसाइट्स की नॉर्मल रेंज कितनी, बीस से पैंतालीस परसेंट, यानी कि पैंतालीस परसेंट से अबव होंगे उसकी रेंज इन कंडीशन में। और किन कंडीशन में कम हो जाते हैं, कैंसर या फिर एड्स, इन कंडीशन लिम्फोसाइट्स काउंट कम हो जाते हैं। एड्स में एचआईवी की जब जांच होती है तो टी फोर लिम्फोसाइट सेल्स होती हैं, उनकी जांच करते हैं तो उनमें तो टी फोर लिम्फोसाइट सेल्स कम हो जाते हैं।
सेकेंड है मोनोसाइट। मोनोसाइट में टीबी, मलेरिया, टाइफाइड, कालाजार हुआ हो तो इन कंडीशन में मोनोसाइट बढ़ा हुआ दिखाई देता है, या फिर इन कंडीशन में या फिर मोनोसाइट बढ़ जाता है। नेक्स्ट पैरामीटर है प्लेटलेट काउंट। प्लेटलेट काउंट का नॉर्मल रेंज है एक लाख पचास हज़ार से चार लाख पचास हज़ार पर क्यूबिक एम एम, यानी डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख पर क्यूबिक एम एम। किन कंडीशन में प्लेटलेट काउंट इंक्रीज होता है और किन कंडीशन में प्लेटलेट काउंट डिक्रीज होता है? जैसे कि ये कंडीशन है, इंक्रीज की कंडीशन है माइलोजेनस ल्यूकेमिया, इस कंडीशन में इंक्रीज होता है। इंजरी हुई हो आफ्टर ऑपरेशन, ऑपरेशन के बाद प्लेटलेट काउंट बढ़ जाता है, फ्रैक्चर हुआ हो और हेमोरेज हुआ हो, इन कंडीशन में प्लेटलेट काउंट बढ़ जाता है। और है ब्लीडिंग डिसऑर्डर, किन कंडीशन में प्लेटलेट काउंट लो हो जाता है या डिक्रीज हो जाता है? सबसे पहले ब्लीडिंग डिसऑर्डर, यानी कि कोई ब्लीडिंग डिसऑर्डर है, इस कंडीशन में प्लेटलेट काउंट लो हो जाता है। पुअर क्लॉट रिट्रैक्शन में, डेंगू की कंडीशन में प्लेटलेट काउंट लो होने लगता है। स्मॉल पॉक्स हुआ हो, चिकन पॉक्स है अगर, एक्यूट ल्यूकीमिया में, टाइफाइड, एप्लास्टिक अनीमिया, मेगालोब्लास्टिक अनीमिया, इन कंडीशन में प्लेटलेट काउंट लो होने लगता है और इस कंडीशन में प्लेटलेट काउंट इंक्रीज होने लगता है। नेक्स्ट पैरामीटर है पीसीबी। पीसीबी इसका full form packed cell volume, यानी कि जो सेल्स रहती हैं आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट, उसका जो नीचे का वॉल्यूम पता करते हैं। पीसीबी टेस्ट विंट्रोब ट्यूब से लगाते हैं। आगे टेस्ट में हम बताएंगे कि किस प्रकार से टेस्ट लगाया जाता है। पीसीबी को बोलते हैं हीमेटोक्रिट या एससीटी भी बोलते हैं। इसकी नॉर्मल रेंज मेल में 40 से बावन परसेंट होती है और फीमेल में सैंतीस से सैंतालीस परसेंट के होती है। इस किस कंडीशन में इंक्रीज होने लगता है? यहाँ पे दो कंडीशन है, डिहाइड्रेशन या हार्ट डिसीज हुई हो तो इसको पीसीबी इंक्रीज होने लगता है। और पीसीबी जो डिक्रीज हो जाता है तो किस कंडीशन में? एनीमिया में। एनीमिया में पीसीबी डिक्रीज होने लगता है। ये पीसीबी टेस्ट एक प्रकार से, जैसे कि ये टेस्ट ट्यूब है, इस पर अपन होल ब्लड लेते हैं वन एम एल, इसको बोलते हैं विंट्रोब ट्यूब बोलते हैं। आगे हम टेस्ट में बताएंगे कि इससे कैसे टेस्ट लगाते हैं। ये होल ब्लड भरा, इसको सेंट्रीफ्यूज करते हैं एक निर्धारित आरपीएम पे, और ये एक समय के बाद में इसमें सुपरनेटेंट स्पेसिफिक ग्रेविटी के कारण आरबीसी, डब्ल्यूसी, प्लेटलेट सेटल डाउन हो जाती हैं। ठीक है, ये आरबीसी हो जाती है settle down, cells cell settle down हो जाती है, ऊपर से प्लाज्मा सुपरनेटेंट तैरने लगता है। तो इसका मापदंड करते हैं कि ये सेल्स हैं तो कितना है, कितने परसेंटेज है, इससे पीसीबी टेस्ट ज्ञात करते हैं, पीसीबी टेस्ट का मैनुअली पता करते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप है या फिर नेक्स्ट पैरामीटर है हमारा आरबीसी इंडाइसेस, जो कि हम सीबीसी रिपोर्ट में देखते हैं, जैसे कि MCV, MCH and MCHC, ये कहलाते हैं आरबीसी इंडाइसेस। ये मुख्य रूप से अनीमिया टाइपिंग के बारे में पता करते हैं इससे, जैसे कि इनके मॉर्फोलॉजी से, आरबीसी के मॉर्फोलॉजी किस प्रकार की है या फिर किस प्रकार का अनीमिया है, तो अपन इसी से पता करते हैं। फर्स्ट आरबीसी इंडाइसेस है एमसीबी, इसका फुल फॉर्म है मीन कार्पस्कुलर वॉल्यूम। इसकी नॉर्मल रेंज है 82 से 92 फेमटोलीटर। इनकी जो यूनिट रहती हैं इसकी फेमटोलीटर है, है ना। आगे जो हम एमसीएच बताएंगे इसकी पिकोग्राम है, और इसके आगे जो बताएंगे इसकी परसेंटेज। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इनकी यूनिट मुख्य रूप से मतलब बहुत अच्छे क्वेश्चन बनते हैं इनसे, तो अपन को ये याद रखना है। सबसे ज़्यादा कंफ्यूज कंफ्यूजन अपन इसी में हो जाते हैं कि एमसीबी का पिकोग्राम है कि एमसीएच का फेमटोलीटर, ये सब कंफ्यूजन कर देते हैं, तो ये सब ध्यान रखना है। एमसीबी का यूनिट इकाई है femto femtolitre, F E M T O L I T R E, fem femtolitre, ठीक है। उसको इसके डिक्रीज और इंक्रीज होने में दो टाइप के एनीमिया पता चलता है, जैसे कि अगर ये एमसीबी इंक्रीज हो रहा है, है ना, तो है ये मैक्रोसिटिक एनीमिया। अगर डिक्रीज हो रहा है तो है माइक्रोसिटिक एनीमिया। जब हम एनीमिया पढ़ाएंगे तो इसके बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। सेकेंड होता है आरबीसी इंडाइसेस एमसीएच। एमसीएच का फुल फॉर्म है मीन कार्पस्कुलर हीमोग्लोबिन, है ना। इसकी नॉर्मल रेंज है 27 से 32 पिकोग्राम, ठीक है। अगर ये इंक्रीज होता है तो होता है मैक्रोसिटिक एनीमिया, अगर ये डिक्रीज होता है तो हाइपोक्रोमिया कहलाता है। थर्ड हमारा आरबीसी इंडाइसेस है एमसीएचसी। एमसीएचसी मतलब मीन कार्पस्कुलर हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन। इसका नॉर्मल रेंज रहता है 32 से 36 परसेंट, ठीक है। अगर ये इसका ये डिक्रीज होता है, एमसीएचसी डिक्रीज होता है तो स्फेरोसाइटोसिस कहलाता है, या फिर स्फेरोसाइटिस की कंडीशन में एमसीएचसी इंक्रीज होने लगता है। और डिक्रीज कंडीशन में हाइपोक्रोमिक एनीमिया कहलाता है, या फिर यहाँ कहें हाइपोक्रोमिक एनीमिया में कंडीशन में हमारा एमसीएचसी डिक्रीज होता है। तो ये था अपना आरबीसी इंडाइसेस। आगे हम वीडियो में देखेंगे कि सिस्मेक्स के मशीन से अपन cbc Test किस तरह के perfom krte हैं। आगे हम पूरा प्रैक्टिकल वीडियो में देखेंगे।
कभी-कभी हम देखते हैं कि इन्वेस्टिगेशन में, अ, सीबीसी के साथ ESR भी लिखा रहता है, क्योंकि सीबीसी के साथ साथ ESR का भी एक मुख्य या अहम रोल होता है सीबीसी को एक इम्प्रूव टेस्ट बनाने के में। जैसे कि ESR का फुल फॉर्म होता है ESR एरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट। इसकी नॉर्मल रेंज है मेल में होती है जीरो से nine M M after one hour. इसकी ये यूनिट है आफ्टर वन आवर, यानी कि एक घंटे में इतना यूनिट होना चाहिए, ठीक है। फीमेल में नॉर्मल रेंज है जीरो से twenty M M after one hour. जैसे ESR क्या है, ऐसे कि आप इससे समझ रहे होंगे एरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट। एरिथ्रोसाइट मतलब मतलब कि आरबीसी, ठीक है, आरबीसी यानी सेल्स। सेडिमेंटेशन मतलब सुपरनेटेंट ऊपर का होता है और सेडिमेंटेशन नीचे का होता है। जैसे ट्यूब है ये, ठीक है, ये नीचे की जो सेल्स रहती हैं ये कहलाती हैं आपकी सेडिमेंट, ठीक है। ये ऊपर का होता है ना, इससे ऊपर का जो कहलाएगा वो कहलाता है सुपरनेटेंट, सुपरनेटेंट, ठीक ना। सेडिमेंटेशन रेट मतलब एक घंटे में, एक निश्चित समय में ये जो आरबीसी है, सेल्स हैं, सेटल डाउन हो रही है, है ना, सेडिमेंट हो रही है, तो कितनी एमएम तक सेडिमेंट हो रही है उसका अपन टेस्ट करते हैं। ESR का टेस्ट हम बताएंगे। इसकी दो मेथड से लगाते हैं, एक वेस्टरग्रेन मेथड होती है, एक होती है विंट्रोब मेथड ट्यूब, ठीक है। आगे पढ़ेंगे इसके बारे में डिटेल से। इसकी नॉर्मल रेंज देख लीजिए जीरो से nine M M after one hour, मतलब एक घंटे में इतना होना चाहिए नॉर्मल रेंज में। और फीमेल में जीरो से twenty M M after one hour होना चाहिए। अच्छा, ESR जब इंक्रीज होता है तो किन कंडीशन में, जैसे कि टिश्यू ब्रेक डाउन, मतलब टिश्यू का ब्रेक डाउन हो रहा है, टूट रहे हैं, फिर बन रहे हैं, सिंथेसिस हो रहा है, ठीक है। फॉरेन प्रोटीन्स इन ब्लड, यानी कि foreign particles, protein, foreign protein अपने ब्लड में इन्वॉल्व है, प्रेजेंट है, इस कंडीशन में। या मतलब ऐसा कहें कि कोई बाहरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, वायरल इन्फेक्शन है अपने बॉडी में हो रहा है, तो इस कंडीशन में ESR रेट बढ़ने लगता है, ठीक है। प्रोग्रेस, प्रोग्रेस ऑफ डिसीज, यानी कि बीमारी की कंडीशन क्या है, प्रोग्रेस कर रही है या नहीं कर रही है, उससे अपन ESR test से पता करते हैं। कभी-कभी हम देखते हैं कि इन्वेस्टिगेशन स्लिप में सीबीसी के साथ कभी-कभी ESR लिख के आता है, कभी-कभी सीबीसी के साथ में PS कमेंट लिख कर आता है। तो सीबीसी का अपन ने देख लिया, ESR भी देख लिया। PS कमेंट क्या रहता है, PS का फुल फॉर्म होता है पेरिफेरल स्मीयर और कमेंट्स मतलब उसमें टिप्पणी करो, मतलब कमेंट दो। पेरिफेरल स्मीयर यानी कि जो ब्लड पिक्चर बनाओगे, स्मीयर बनाएंगे, उसका स्टैंड करेंगे, उसके बाद माइक्रोस्कोपिंग में देखेंगे, मतलब उसमें ये सब चीज़ें देखेंगे अपन कि उसमें कौन कौन सी सेल्स दिख रही है, डब्ल्यूबीसी कौन सी सेल्स है, आरबीसी कौन सी सेल्स है ना। तो मॉर्फोलॉजी देखते हैं उसमें, ब्लड पिक्चर देखते हैं, ठीक है। थोड़ा सा शॉर्ट डिटेल है, देख लेते हैं।
पी एस यानी कि पेरिफेरल स्मेयर, ठीक है। यह है इसका एक नाम और भी, जैसे कि P A, P B F भी बोलते हैं, P B F peripheral, B for blood and film, है ना, पी एस को बोलते हैं पेरिफेरल स्मेयर, ठीक है। स्टैंड करने के बाद में इसमें ये पांच चीज़ें अपन का असेसमेंट करते हैं। सबसे पहले जैसे कि इंफॉर्मेशन ऑन रेड सेल्स, जो आरबीसी है उसका अपन मॉर्फोलॉजी देखते हैं ना, मॉर्फोलॉजी से ही पता चलता है कि कौन से टाइप का एनीमिया है, ठीक है। सेल्स जैसे कि सेल्स एबनॉर्मल सेल भी होती है, एबनॉर्मल सेल्स भी रहती है, ठीक है। जैसे कि आरबीसी की साइज नॉर्मल सेल्स रहती है सात से नौ माइक्रोन के बीच में होती है, है ना। तो ये कुछ एबनॉर्मल सेल्स भी होती हैं, है ना। तो उन सब चीज़ों के बारे में देखते हैं, साइज एंड शेप वेरिएशन में आरबीसी सेल्स देखते हैं। दूसरा होता है determination of abnormalities in leucocyte, यानी कि ल्यूकोसाइट डब्ल्यूबीसी का एबनॉर्मल का सेल्स जो रहती हैं वो देखते हैं, कौन कौन से एबनॉर्मल सेल्स है वो दिख रही हैं कि नहीं दिख रही पीएस में। तीसरा है इंफॉर्मेशन ऑफ डीएलसी काउंट, यानी कि जो डीएलसी काउंट अभी पढ़े थे ना, न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल, मोनोसाइट, लिम्फोसाइट, है ना, तो ये सब इनका इंफॉर्मेशन सेल्स के देखते हैं कि एबनॉर्मल सेल्स और नॉर्मल सेल्स। चौथा है असेसमेंट ऑफ प्लेटलेट, प्लेटलेट का असेसमेंट करते हैं। और पांचवा चीज़ डिटेक्शन ऑफ ब्लड पैरासाइट्स, यानी कि पैरासाइट्स के लिए भी उपयोग करते हैं, जैसे मलेरिया है ना, मलेरिया के रूप में ये उपयोग भी करते हैं। आज हम देखते हैं cbc Test कैसे perfom krte हैं। आज हमारे पास है Sysmex का XN550, ये 5 पार्ट cell counter है। इसमें 26 पैरामीटर्स होते हैं। ये 26 पैरामीटर ये, ये हैं, जैसे W B C, R B C, H G B, haemoglobin, S C T, M C B, यहाँ से लेके यहाँ तक ये 26 पैरामीटर होते हैं। इसके अलावा एक 3 पार्ट भी होता है cell counter ना, उसमें 19 पैरामीटर्स होते हैं। ये इसमें 4 प्रकार के रिएजेंट यूज किए जाते हैं। सबसे पहले होता है ये सेल पैक, है ना, दूसरा होता है लाइजर सेल, तीसरा होता है ये, ये सल्फोलाइजर है, और चौथा इसमें इनबिल्ट होता है ना फ्लोरोसेल। इसके बाद इसमें दो मोड होते हैं, एक तो ये फुल्ली ऑटोमेटिक है, अगर कभी-कभी बार कोड स्कैन नहीं करता है तो उसको अपन मैनुअली भी टेस्ट लगा सकते हैं। इसमें दो अडाप्टर होते हैं, ये हैं, इसमें दो अडाप्टर रहते हैं। इसमें अपन टेस्ट ट्यूब रखते हैं, में एक अडाप्टर में 10 सैंपल रखे जाते हैं और दूसरे में भी 10 सैंपल रख सकते हैं। इसके बाद इसको अपन ये आप डाउन करके टेस्ट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मशीन को स्टार्ट करने में पावर बटन का ऑन यूज किया जाता है। उसके बाद 5 मिनट के बाद ये रेडी मोड में तैयार हो जाती है। हम दिखाते हैं कि ये हमारे पास एक ही सैंपल है अभी टेस्ट के लिए। इसका हम मैनुअली बताते हैं आपको कि किस प्रकार से टेस्ट लगाते हैं। ये E D T A Holbert sample है, इसको अच्छे से मिक्स करना है।
सैंपल को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद हम इसमें टेस्ट लगाएंगे। इसमें फुल्ली ऑटोमेटिक मोड भी होता है, जैसे इसमें सैंपल रखकर इसको अंदर कर देंगे और ये फुल बारकोड स्कैन करके ये टेस्ट परफॉर्म करेगा। हमारे पास अभी एक सैंपल है तो उसका हम मैनुअली मोड, इसमें दो मोड होते हैं, एक होता है फुली मोड, एक होता है manual mode. Fully mode automatic mode में सैम्पलर मोड लिख के आता है और वैसे मैनुअल मोड लिख कर आएगा। जैसे अभी यहाँ पर सैम्पलर मोड लिखा हुआ है, अब इसको हम चेंज करके मैनुअल मोड में लाया है। अब मैनुअल मोड के बाद हम दरवाज़ा खो डोर खोलेंगे। इसके बाद यहाँ पे एक ट्यूब होल्डर होता है, इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करके सबसे पहले हम इसको बारकोड स्कैन कराएंगे। हमारा स्कैनर है ना, इसके अंदर देखो ये जो नंबर डाला जाता है टेन है ना, ये नंबर यहाँ शो करता है। इसमें दो ऑप्शन रहता है, aspire sensor cap open. Cap open पे क्लिक कर, करेंगे तो ढक्कन खोल के रखना पड़ेगा। ओके किया, उसके बाद ग्रीन ये लाइट जलने लगती है। इसके बाद सैंपल हम यहाँ पर रख देते हैं। सैंपल रखने के बाद में ये press button green blue colour का बटन है, इसको दबाएंगे और सैंपल अंदर चला जाएगा। सैंपल अंदर गया है। उसके बाद उसके बाद अंदर सैंपल सक करेगा एस्पायरेशन। उसके बाद यहाँ देखो ये बारकोड जो हमने स्कैन किया था ऊपर दिखने लगेगा कि रनिंग में है टेस्ट। अब ये बाहर आ गया, मतलब उसने सैंपल ले लिया है और बाहर कर दिया सैंपल को। अब यहाँ पर टेस्ट वो मशीन लगा रही है कि देखो इस नंबर का बारकोड हमने किया था स्कैन, ये परफॉर्म हो रहा है टेस्ट अभी, और ये ग्रीन लाइट ब्लिंक हो रही है, मतलब अभी मशीन वर्किंग में है। ठीक है, ये बारकोड है वन सिक्स एट, ये बारकोड देखो ये दिख रहा है, ये मशीन टेस्ट लगा रही है अभी। उसके बाद ये यहाँ पर हम देखेंगे टेस्ट लगने के बाद ये ऊपर शो करने लगेगा। ये फाइव पार्ट cell counter है तो उसमें पांचों डीएलसी काउंट शो करते हैं। इसके बाद ये शो करने लगेगा, देखो ये शो कर रहा है वन सिक्स एट, मतलब इसका रिजल्ट आ गया है। अब इसको हम ब्राउज़र पर क्लिक करके डिस्प्ले में डिटेल बड़ा कर लेंगे। ये है देखो ये पूरे छब्बीस पैरामीटर शो करने लगे हैं, जैसे W B C, R B C, haemoglobin, haematocrit, M C V, M C H, M C C, platelet, सारे मेन इंपॉर्टेंट पार्ट हैं, बाकी के भी हैं S T C B, P W, P D, ये फाइव पार्ट उस साइड है, ये डी एल सी के पांचों पार्ट हैं।